आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कोरल ड्रा पर इस तरह की बेस्ट डिजाइन कैसे बनाते हैं तो मैं हूँ गुफरान टाइपिस्ट वीडियो को पहले ही कर दीजे लाइक और मैं वीडियो को शुरू करता हूँ देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने कोरल ड्रा ओपन कर रखा है अभी हम सबसे पहले स्टार टूल को सेलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद अपनी वर्क एरिया पर कंट्रोल दबा के इस तरह से एक स्टार बना लेना है इसके बाद ऊपर देखिए पॉइंट और साइड वाले इस ओप्शन पर जाकर यहाँ पर पांस लिखकर इंटर को प्रेस कर देना है तो अब स्टार में पांच पॉइंट हो चुके हैं इसके बाद पिक टूल पर किलिक करना है इसके बाद आलक किलिक करना है इतना करने के बाद फ्री हैंड टूल को सेलेक्ट करना है इसके बाद स्ट पर क्लिक करना है उसके बाद इस लाइन के सेंटर में क्लिक करके फिर एक लाइन ड्राक कर लेना है इसके बाद पिक टूल पर क्लिक करना है इसके बाद इस लाइन को सेलेक्ट करना है फिर शिफ्ट को दबा के इस लाइन को इस तरह से जादा बड़ी कर लेना है इतना करने के एक बार नुमेरिक प्लस को प्रेश करके इस लाइन को डबल करना है डबल करने के बाद इसके सेंटर पॉइंट को पकड़ कर यहां पर इस लाइन के सेंटर में लाकर रख देना है उसके बाद फिर नुमेरिक प्लस को प्रेश करके इस लाइन को डबल करना है डबल करने के ब फिर इसके center point को पकड़ कर यहां पर last में node पर लाकर रख देना है जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बाद अलक किलिक करना है अब इन तीनों लाइनों को shift को दबा के select कर लेना है उसके बाद control प्लस जी को press करके तीनों लाइनों को group में कर लेना है ओके इसके बाद इसी पर ए center में लाकर रख देना है इसके बाद इन तीनों को छोड़ कर बाकी सब कुस delete कर देना है जैसा कि आप देख रहे हैं अब इसके बाद इस group को select करना है फिर alt प्लस f8 यानि की alt f8 को press करके transformation open करना है इसके बाद यहां पर angle of rotation में 7 2 लिख देना है इसके बाद नीचे copy में 4 लि इसके बाद simply apply पर click कर देना है बस यहां पर देखिए कुछ इस तरह से हो चुका है दोस्तों आप यहां से समझना बहुत easy है देखिए सबसे पहले free hand tool को select करना है इसके बाद यहां पर इस तरह से एक line draw करना है जैसा कि आप देख रहे हैं line draw करने के बाद toolbox में आपको virtual segment delete tool को select करना है इसके बाद अंदर की इन सभी line को delete कर देना है इतना करने के बाद toolbox में आपको smart fill tool को select करना है इसके बाद इसमें default color apply कर देना है जैसा कि आप देख रहे हैं इतना करने के बाद free hand tool को select करना है इसके बाद इसके बीच में यहां पर click करना है और इस तरह से यहां पर center में click करना है यानि कि एक line draw हो गई इसी तरह यहां से एक line center तक draw कर लेना है इतना करने के बाद simply pick tool पर click करना है इसके बाद first object पर click करना है इसके बाद इसी पर एक बार और click करना है अब यहां पर इसके center point को उठा कर यहां पर लाकर रख देना है इसके बाद second object पर click करना है इसके बाद इसी पर एक बार और click करना है अब इसके भी center point को पकड़ कर intersection पर लाकर रख देना है इसके बाद third object पर click करना है फिर एक बार और click करना है इसके भी center point को पकड़ कर intersection पर लाकर रख देना है बस इतना करने के बाद बचे हुए सभी object को delete कर देना है इसके बाद इस पूरे object को select करना है और इसकी outline को उपर यहां से none कर देना है इसके बाद first object को select करना है और इसमें Dark Red Color Fill कर देना है, इसके बाद केवल G को प्रेस करके Interactive Fill Tool को Select कर लेना है, इसके बाद इधर रेकिए, इसको कुछ इस तरह से Filter कर लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं, एक तरफ Dark और एक तरफ Light, इसके बाद तीसरे वाले Box को Select करना है, अब इसमें Same Effect देना है, तो Ctrl प्लस R को करके Repeat कर देना है, इसके बाद दूसरे वाले Box को Select करते हैं, अब इसमें कोई भी Color जैसे Light Red Fill कर देते हैं, इसके बाद Pick Tool पर किलिक करना है, इसके बाद First Object को Select करना है, अब इसको Transformation पर जाकर, यहां से Save to Angle पर 4 Copy Apply कर देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसके बाद दूस दूसरे वाले Box को Select करना है, Select करने के बाद फिर से Apply कर देना है, इसके बाद छोटे वाले Box को Select करना है, और Apply कर देना है, इसके बाद Transformation को Close कर देना है, तो देखिए कुछ इस तरह से हो चुका है, तो दोस्तों अब यह Design Ready हो चुकी है, वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके बत तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक कियर